Hey everyone, welcome back to our channel. मैं Shobhni.
वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको ब्यूटी से रिलेटेड और कुछ ऐसे वीडियोस मिलते रहेंगे जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होंगे। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पर।
तो आज की वीडियो sunscreen से रिलेटेड वीडियो, because जो मैंने गलती की मैं नहीं चाहती मेरी ऑडियंस भी उसी तरह से गलती करे, क्योंकि हमेशा हर और हर ब्यूटी एक्सपर्ट ये आपको एडवाइस करता है कि आपको sunscreen अप्लाई करनी चाहिए, बट ये एडवाइस नहीं करता कि आपको किस तरह की sunscreen अप्लाई करनी चाहिए। जैसे कि ये है लोटस की सन्स हर्बल सन सेफ sunscreen जो मैंने यूज़ की है, उसके बाद जो मुझे sideeffect कहिए या, या कहिए जो इन्फेक्शन हुआ है वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। साथ साथ सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं। ये है लोटस की हर्बल sunscreen जो आपको पी ए प्लस है, साथ साथ ये आपको यू वी ए और यू वी बी किरणों से प्रोटेक्ट करता है। एस बी एफ ट्वेंटी है, ऑल स्किन टाइप इसमें पीछे मेंशन भी हुआ पड़ा है। तो अगर आप इस क्रीम को लेना चाहते हैं, sunscreen को लेना चाहते हैं, तो एक बार इस वीडियो को पूरा देखिएगा, वो भी बिना स्किप किए, क्योंकि जो मैं आज आप लोगों के, के साथ इसकी इम्पोर्टेंट नॉलेज या इम्पोर्टेंट जानकारी शेयर कर रही हूँ वो आपको किसी ने नहीं बताई होगी। तो जैसे कि हम और आप sunscreen लेते हैं, तो मैंने भी बहुत अच्छा ब्रांड है लोटस, इसकी sunscreen ली थी और पीछे इसमें जो इसके इंग्रेडिएंट्स है वो बहुत अच्छे हैं। कहिए बहुत हर sunscreen में केमिकल ऐड होता है, जिंक ऐड होता है, तो हमारी स्किन के लिए वो एक्चुअली कहा जाए सेफ तो होता ही नहीं है, बट हम फिर भी उसको यूज़ करते हैं क्योंकि हमें वो रिसेंट रिजल्ट देता है, बट लंबे समय के बाद वो हमें इन्फेक्शन दे देता है। सेम इसी मेरे साथ भी यही हुआ है। मैंने लोटस की sunscreen को अप्लाई किया है, जो अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए, केमिकल उसमें ऐड है, उसमें साफ-साफ मेंशन किया हुआ है। इस तरह से टिप टॉप वाले कैप में आता है। ये देखिए सब कुछ इसमें बहुत बढ़िया है। मैंने और इसका रेंज की जाए, इसकी रेंज की बात की जाए तो ये मुझे काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में मुझे इजी से किसी भी मार्केट पर मिल गई थी। आप चाहें तो ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, इजी से मिल जाएगा। बट इसकी जो sideeffect की बात है मैं इसको बताती हूँ। ये देखिए, ये आपको कुछ इस तरह देखने पर मिलती है। सब इसके sideeffect की बात की जाए, अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है, किसी प्रकार से आपको pimples वगैरह होते हैं, रैशेज़ वगैरह निकलते हैं, या कहिए आपको सब कुछ ईजिली से सूट नहीं होता आपकी स्किन में, तो आप इस sunscreen को मत लीजिए, because इसकी जो थिकनेस है बहुत ज़्यादा थिकनेस है और विंटर में कहिए कीटाणु बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं हमारी प्लो पर, हमारे जो हम कंबल वगैरह ओढ़ते हैं उनमें। तो अगर आप इस तरह की sunscreen को अप्लाई करते हैं तो आप अपने आप को बहुत नुकसान पहुँचा रहे हैं, क्योंकि हमें sunscreen वो लगानी चाहिए जो एक्चुअली एब्जॉर्ब हो जाए और किसी भी तरह का ऑयलनेस ना हो। तो ये फैलने पर भी आप देख सकते हैं इस तरह से ऑयलनेस इसमें रहती ही रहती है। तो इससे मुझे क्या sideeffect हुआ मैं आपको बताती हूँ। आगे चल के मुझे आप देख रहे हैं साथ साथ साइड में पिक्चर, कुछ इस तरह की redness हो गई थी, इस तरह के pimples निकलना स्टार्ट हो गए थे। Because ये मेरे माथे पे भी बहुत ज़्यादा pimples निकलना स्टार्ट हो गए थे, क्योंकि sunscreen हम अपनी सन से बचाव के लिए लगाते हैं, बट दोपहर में भी हम कभी अपने बिस्तर पे सो जाते हैं, लेट जाते हैं, तो उससे मुझे इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है, क्योंकि मेरी स्किन सेंसिटिव है, मुझे पहले भी pimples वगैरह होते रहे, मुझे सब कुछ ईजिली से सूट नहीं होता है। तो मैंने इस क्रीम को, इस sunscreen को अप्लाई किया है तो मेरे साथ ये काफ़ी प्रॉब्लम मुझे फेस करनी पड़ी। रिसेंटली तो वो कुछ नहीं रिजल्ट देता, बट आप जब इसको कंटिन्यू लगाते हो तो पंद्रह बीस दिन के बाद आपके pimples निकलने स्टार्ट हो जाते हैं, छोटे-छोटे दाने निकलने स्टार्ट हो जाते हैं और आपको लगता है आपकी ये स्किन सर्दियों से होने लगी है, तो नहीं, आपकी गलत sunscreen यूज़ करने से होने लगी है। तो अगर आप इस sunscreen को लेना चाहते हैं तो अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप इसको बिल्कुल भी मत लीजिए, मैं एडवाइस नहीं करूँगी। आप चाहें तो लैक्मे की जो sunscreen है उसको ले सकते हैं, आयूर की sunscreen है उसको ले सकते हैं, बट इसको मत लीजिए, क्योंकि लोटस एक ऐसा ब्रांड है सबको इजीली से सूट नहीं करता। लोटस की sunscreen, लोटस की क्रीम काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं, सेंसिटिव स्किन को सूट नहीं करती हैं। तो अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो I think इसको मत लीजिए। होपफुली ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत।